Hello Aspirants, Welcome to Electrical Whiteboard So कैसे हैं आप लोग, I hope सभी अच्छे होंगे So guys, आज आप लोगों के लिए हमारे पास है latest recruitment junior engineer का So चलिए शुरू करते हैं वीडियो पसंद आए तो like, share and comment कीजिए चैनल को subscribe करके bell icon press कीजिए ताकि आप से कोई latest technical job notification मिस ना हो So ये vacancy है guys आपकी राजिस्थान, राजिस्थान की और ये junior engineer की post है काफी सारी post है, ठीक है So चलिए analyze करते हैं इनका तो देखो, post नहीं में सबसे पहले junior engineer अच्छे ये junior engineer वाली जो post हैं ये diploma and degree दोनों के लिए हैं तो अब इसमें total जो post निकल के आ रही हैं वो आ रही है, 1054 total post हैं इसमें अब बात करते हैं, कौन-कौन से department में कौन-कौन सी post है ठीक है, तो सबसे पहले जो हमारा department है वो है public work department, PWD ठीक है, अब इसमें J degree की बात करते हैं तो civil वालों के लिए 276 हैं electrical वालों के लिए 29 post हैं civil वालों के लिए काफी अच्छी post है अब इसी वेकनसी में अगला जो department है वो है हमारा राजिस्थान स्टेट एग्रिकल्चर मार्केटिंग बोर्ड का, ठीक है ये department है आपका और इसमें J degree जो degree वालों के लिए हैं उनके लिए civil में 59 हैं और इसी डिपार्टमेंट में J diploma वालों के लिए civil के लिए 15 हैं और इलेक्टरिकल के लिए आपकी एक post है ठीक है अब देखो J diploma वालों के लिए civil के लिए 69 अलग हैं और इलेक्टरिकल के लिए 6 अलग हैं अब अगले department की बात करते हैं अब बात करते हैं इसी डिपार्टमेंट में जो डिपलोमा वाले हैं उनके लिए civil की बहुत अच्छी पोस्ट है 307 पोस्ट और मेकेनिकल की एवल चार पोस्ट है तो और आप देख रहे होंगे J जो civil की है वो काफी वेकंसी है देखिए इनके official notification का ही part है किसमें कितनी है वो मैं already mention कर रहा हूँ आपको अच्छे तरीके से अब बात करते हैं education qualification की तो इसमें क्या चाहिए junior engineer diploma तो क्या होना चाहिए डिपलोमा in electrical civil mechanical agriculture engineer मतलब जो डिपलोमा है वो in trade में आपका होना चाहिए अब junior engineer degree की बात करें तो degree in electrical civil mechanical agriculture engineering इनमें आपको डिगरी होनी चाहिए pace के लिए है इसका 33,800 पर मन्थ है and age limit तो काफी है 40 years तक वाले भी apply कर सकते हैं बात करते हैं इसकी application fees की तो application fees unreserved और OVC के लिए unreserved के लिए 4500 है OVC के लिए 3500 सेलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो based on return exam return exam के basis पे होगा और आपकी important date जो है तो application start होगा वो होगा आपका 4 March से 2020 से और जो online application close होगा वो आपका 2 April 2020 को close हो जाएगा last date of fee payment भी आपकी 2 April 2020 है तो guys ये था आपका job notification टेक्निकल जोब नोटिफिकेशन राजिस्थान जेई का ठीके degree and diploma apply कर सकते हैं वीडियो पसंद आए तो चैनल को subscribe करके bell icon को press कर दीजे क्योंकि हम इस चैनल पर latest टेक्निकल job notification देते हैं and previous year junior engineer electrical के paper solve करते हैं and क्या करते हैं short notes भी आपको बहुत जल्दी प्रोवाइड कर देंगे अगर आप देखना चाहते हैं तो में डिस्क्रेशन में लिंक डाल दूँगा हम DMRC जेई लेक्रिकल का paper solve किया है I hope आपको पसंद आएगा so thanks for watching βromै झाएशन फार्शन chat